नमस्कार दोस्तों, Infinite shiva चैनल में एक बार फिर से आप सबका स्वागत है। आज मैं आपके लिए फिर से एक नई जानकारी लेकर आया हूं, तो कृपया वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि सही जानकारी आप तक पहुंच सके। आज मैं आप सबको बताऊंगा कि मूलाधार चक्र जागृत होने पर हमें कौन-कौन सी परेशानियां आती हैं और उन परेशानियों को कम करने के लिए हमें क्या करना चाहिए। सबसे पहली बात तो आपको ये जानना होगा कि आप muladhar chakra किस प्रकार जागृत कर रहे हैं और muladhar chakra को जागृत करने का आपका रास्ता कौन सा है। आप किसी भी प्रकार का ध्यान या साधना या मेडिटेशन करके muladhar chakra जागृत कर सकते हैं, या फिर अपने muladhar chakra पर ध्यान लगाकर लम मंत्र का उच्चारण करके muladhar chakra जागृत कर सकते हैं, क्योंकि muladhar chakra का जो मंत्र होता है वो लम ही होता है, इसलिए लम का उच्चारण करके आप muladhar chakra जागृत कर सकते हैं। और इसके अलावा या आप कोई भी माला करके या किसी भी प्रकार के मंत्र की माला करके muladhar chakra जागृत कर सकते हैं, या फिर किसी भी प्रकार की साधना को करके muladhar chakra को आप जागृत कर सकते हैं। आप किसी भी तरीके से muladhar chakra को जागृत करें, परंतु जब muladhar chakra जागृत होने लगता है तब आपको कुछ परेशानियां स्पष्ट रूप से दिखाई देती हैं, जो कि मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो muladhar chakra जागृत होने पर सबसे पहली समस्या शारीरिक होती है, और वो ये होती है कि आपके शरीर में काफ़ी दर्द बना रहेगा, या फिर आपकी रीढ़ की हड्डी में दर्द बना रहेगा, या फिर आप थोड़े से काम करने में थक जाएंगे, या फिर ये होगा कि आपको कभी भी अचानक बहुत तेज़ बुखार आ जाएगा, पर ये बुखार ऐसा रहेगा कि थोड़ी देर रहेगा फिर उसके बाद अचानक से उतर जाएगा। तो इस प्रकार की शारीरिक समस्या सबसे पहले देखने को मिलती है। ये तो रही शारीरिक बात। अब मैं मानसिक बात करूं तो आपको अचानक से ये महसूस होने लग जाएगा कि आप काफ़ी अकेले हैं, या इस दुनिया में कोई आपसे प्यार नहीं करता, या पूरी दुनिया में आप अकेले हैं, आपके पास कोई भी नहीं है। आप काफ़ी चिड़चिड़े स्वभाव के हो जाएंगे, आपको थोड़ी-थोड़ी बात में चिड़चिड़ाहट होएगी, आपको बहुत गुस्सा आने लग जाएगा, छोटी सी बात पे गुस्सा आ जाएगा। और इन सब कारणों से कहीं ना कहीं आप बहुत दुखी हो जाएंगे कि आपके साथ ये क्या हो रहा है, और एक डिप्रेशन वाली फीलिंग आपको आने लग जाएगी। पर याद रखिएगा, इन परिस्थितियों से आप घबराइएगा मत, क्योंकि ये केवल कुछ समय के लिए होती हैं, उसके बाद सब कुछ धीरे-धीरे ठीक होने लग जाता है। अब मैं आपको बताऊंगा कि muladhar chakra जागृत होने पर सबसे बड़ी समस्या कौन सी आती है। सबसे बड़ी समस्या muladhar chakra जागृत होने के बाद वो ये आती है काम वासना की, क्योंकि काम वासना इतनी तीव्र तरीके से हावी होती है जिसकी आप कल्पना भी नहीं कर पाएंगे। क्योंकि याद रखिएगा, muladhar chakra ही हमारा सेक्स चक्र कहलाता है, और इतने सारे जन्मों में हमने जितने भी काम वासना रूपी कर्म किए हैं वो सब कुछ इसी चक्र में एकत्रित होते हैं। इसी कारण जब ये चक्र जागृत होता है तो हमारे दिमाग में पूरी तरीके से सेक्सुअली ख्याल बहुत ज़्यादा आने लग जाते हैं, हम बहुत ही ज़्यादा काम वासना की ओर आकर्षित होने लग जाते हैं। आप कहीं ना कहीं स्वयं घबरा जाएंगे कि आपके साथ ये क्या हो रहा है। आप जब साधना करने में बैठेंगे तब भी आपको यही ख्याल सताएंगे। तो जब भी आपको इस प्रकार की समस्याएं होंगी, चिड़चिड़ाहट, गुस्सा, काम वासना, तो इस समय में आपको क्या करना है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले तो आपको उस रास्ते का चुनाव करना है कि किस रास्ते से आप muladhar chakra को जागृत करेंगे।
ध्यान मेडिटेशन करके जागृत करेंगे, कोई माला करके जागृत करेंगे, या muladhar chakra पर ध्यान लगाकर जागृत करेंगे, या फिर किसी अन्य विधि से जागृत करेंगे। यदि आप इन सब विधियों से muladhar chakra को जागृत करते हैं तो फिर उसके बाद यदि कोई प्रॉब्लम आपको आती है तो उससे आपको स्वयं निपटना होता है, न तो उसमें गुरु आपकी कोई मदद कर पाएगा और ना ही कोई बाहरी शक्तियाँ आपकी मदद कर पाएंगी, क्योंकि आपने स्वयं ने ही उस चक्र को जागृत किया है। तो कहीं ना कहीं वो आपकी ही जिम्मेदारी हो जाएगी कि आप उस समस्या से किस प्रकार से निपटते हैं, और ये आपके साहस और बल पर निर्भर करता है कि आप किस हद तक उन सब चीज़ों से लड़ पाएंगे और उन चीज़ों को सह पाएंगे। परंतु यदि आप इन विधियों को ना अपनाकर muladhar chakra को जागृत करने के लिए साधना का मार्ग अपनाते हैं और स्पेशली बीज मंत्रयुक्त saptshati sadhna का मार्ग अपनाते हैं, तब आपको ये सारी प्रॉब्लम आएंगी तो ज़रूर, परंतु तब माँ भगवती और गुरु हमारे साथ ही होते हैं और हमें इस समस्याओं से बाहर निकलने में पूरी मदद करते हैं और साथ ही हर समस्या को झेलने की ताकत भी देते हैं। क्योंकि कुछ समस्याएं तो ऐसी होती हैं जिनसे आप स्वयं भी लड़ सकते हैं, जैसे कि गुस्सा, चिड़चिड़ाहट और भी कई समस्याएं, इनसे हम कहीं ना कहीं स्वयं निपट सकते हैं। परंतु काम वासना एक ऐसी समस्या है जिससे आप स्वयं नहीं लड़ पाएंगे। उसके लिए आपको गुरु का साथ चाहिए ही चाहिए, माँ भगवती का आशीर्वाद चाहिए ही चाहिए। इसलिए यदि आप किसी अन्य विधि से muladhar chakra जागृत करते हैं तो आपको बहुत प्रॉब्लम जाएगी, आप काम वासना पर अपना कंट्रोल नहीं रख पाएंगे। लेकिन यदि आप इस saptshati के रास्ते से muladhar chakra को जागृत करते हैं तो माँ भगवती और गुरु का आशीर्वाद आशीर्वाद हमेशा आपके साथ रहेगा और आप इस समस्या से काफ़ी अच्छे से बाहर निकल पाएंगे। परंतु याद रखिएगा, ये केवल शक्तियाँ ही आपको आकर नहीं बचाएंगी वासनाओं से, आपको स्वयं भी अपना हंड्रेड परसेंट देना होगा। क्योंकि ऐसा नहीं है कि आप वासना से बचना चाह रहे हैं, परंतु आप काम ऐसे कर रहे हैं जो आपको वासना की ही ओर लेकर जा रहे हैं। ये बिल्कुल वैसा ही हो जाएगा कि आप उत्तर की तरफ जाना चाहते हैं पर आप दक्षिण की ओर चल रहे हैं। इसलिए आपको स्वयं उन सभी रास्तों को बंद करना होगा जहां से आप काम वासना आपके जीवन में हावी हो सकती हैं, जैसे कि सोशल मीडिया का बहुत कम इस्तेमाल करना, क्योंकि वहां से आपके जीवन में वासनाएं बहुत सारी आ जाती हैं। साथ ही ऐसे दोस्तों से नहीं मिलना, ऐसी बातें नहीं करना जिससे आपके अंदर काम वासना का वेग चालू हो जाए। तो इसलिए वो सारी चीज़ें जो आपको अपने जीवन के बारे में पता है कि हमें कहाँ से काम वासना हमारे ऊपर हावी हो सकती है, उन सबको कहीं ना कहीं बंद करना होगा, तभी जाकर कहीं आप काम वासनाओं पर एक कंट्रोल हासिल कर पाएंगे। यदि आप स्वयं से ही कोशिश नहीं करेंगे तो फिर ये शक्तियाँ भी आपकी मदद नहीं कर पाएंगी। साथ ही जब हमारे ऊपर वासना हावी होती है तब हमें क्या करना चाहिए, उस पर मैंने एक स्पेशल वीडियो बना रखा है जिसमें मैंने बताया है कि उस समय हमें एक ऐसी विधि करना चाहिए जिस विधि को करने से एनर्जी फ़ौरन नीचे से ऊपर की तरफ बहने लग जाती है और वासना फ़ौरन कंट्रोल में आ जाती है। तो प्लीज़ आप जाकर पहले उस वीडियो को देख लीजिए, उस वीडियो से आपको वासना को कंट्रोल करने में काफ़ी मदद मिलेगी। तो अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। नमः शिवाय।